नमस्कार दोस्तों, मैं Ashish g patle और आप देख रहे हैं DIGITAL AASHNA। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल से ही बिना MDM app के आप MDM का डेली अटेंडेंस डाटा किस तरह से भर सकते हैं, उसके बारे में इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार में आपको डालना है education dot maharashtra dot G O V dot in और इसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद आपके सामने में इस तरह से साइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको शालेय पोषक आहार ये आपको दिखाई देगा। अब अगर आप इंग्लिश में यहाँ पे आ, करोगे तो यहाँ पे आपको MDM आपको दिखाई देगा। अभी यहाँ पे मराठी स्क्रीन है, इसके लिए यहाँ पे आपको शालेय पोषण आहार का यहाँ पे म भो यो दिया है, मतलब मध्यान्ह भोजन योजना इस तरह से दिया हुआ है। तो आपको यहाँ पे इसको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने में यहाँ पे आईडी और पासवर्ड डालने के लिए आपको एक पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपनी स्कूल की यूजर आईडी और पासवर्ड डाल देना है। तो चलो मैं यहाँ पे यूजर आईडी पासवर्ड डाल के इसको लॉगिन कर लेता हूँ। तो आपको इस तरह से अपना अपने स्कूल का यूजर आईडी, यूडाइस नंबर और पासवर्ड डाल के यहाँ पे कैप्चर कोड डालना है और उसके बाद आपको लॉगिन कर देना है। जैसे ही आप अपने साइट पे लॉगिन हो जाएंगे तो आपको इस तरह का पेज आपको दिखाई देगा। यहाँ पे एक बात आपको, आपको ध्यान में रखना है कि आपको ये जो तीन डॉट दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे क्लिक करके आपको इसको डेस्कटॉप साइट इस तरह से आपको इस मोड में लाके इसको क्लिक कर देना है। तो आपको इस तरह का, जिस तरह से आपको अपने कंप्यूटर पे दिखाई देता है वो स्क्रीन आपको यहाँ पे भी दिखाई देगी। मतलब आप, अ, यहाँ पे आप कंप्यूटर के समान ही आप काम कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऊपर में ही मुख्य पृष्ठ और उसके बाजू में MDM data, अ, daily attendance इस तरह से दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि किस दिन का हमारा डाटा रिसीव्ड हुआ है, किस दिन का नहीं हुआ है। आपके सामने में यहाँ दिखाई दे रहा है तीन कलर दी हुई है, तो तीनों कलर का अलग-अलग मतलब दिया गया है। पहला है जो नीला कलर है उसमें MDM डाटा रिसीव्ड, और दूसरा है जो ऑरेंज कलर है वह है MDM डाटा नॉट रिसीव्ड, और जो रेड कलर में है वो है MDM डाटा रिजेक्टेड। तो आप देख रहे हो कि इस, अ, कैलेंडर में कि कौन से दिन का डाटा रिसीव्ड हुआ है और कौन से दिन का डाटा, अ, नहीं रिसीव्ड हुआ है। तो यहाँ पे आपको सिर्फ तीन दिन का डाटा दिखाई दे रहा है, मतलब तीन दिन का डाटा भरा गया है, बाकी दिन का डाटा नहीं भरा गया है। तो आज की तारीख है बारह, तो हम बारह तारीख का किस तरह से भरेंगे वो हम देखेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको MDM attendance यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है आड़े पट्टे में जो ऑरेंज कलर का है वहां पे आपको दिखाई दे रहा है मुख्य पृष्ठ के बाजू में MDM daily attendance, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे में एक ऑप्शन और आ रहा है MDM daily attendance, इसको आपको क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद आपके सामने में इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। ये आपको दिखाई दे रहा है बारह तारीख का। तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करते जाना है एक एक जो भी है। मैंने ये माहिती पहले ही भर लिया है, मैं आपको बताने के लिए ये आपको बता रहा हूँ कि किस तरह भरना है। तो यहाँ पे जो डेट दिया है वो करंट डेट रहेगी। उसके बाद एस, अगर जिस दिन वो आपको आपके यहाँ मध्यान्ह भोजन आया हुआ है तो आपको एस करना है, नहीं आया है तो नो कर देना है। उसके बाद जो पहला ग्रे कॉलम है उसको आपको कुछ नहीं करना है। उसके बाद पल्स यूज वन टू फाइव यहाँ पे दिया है तो आपको यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से जो भी दाल आई है उस दिन वो दाल को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। जैसे हमारे यहाँ आज मूंग दाल आई है तो ये सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपको पहले कॉलम में आपको पहली से लेकर पांचवी तक की संख्या भरना है। तो फर्स्ट जितने बच्चे प्रेजेंट है वो, सेकंड में जितने हैं, थर्ड में, फोर्थ में, फिफ्थ में और सारा। फिर उसके बाद कितने बच्चों को वो बांटा गया है, तो जितने बच्चे आए थे उतने सबको बांटा गया होगा, तो वो संख्या आपको यहाँ सेम टू सेम डालना है, या अगर आपको चेंज करना है तो आप कर सकते हो, लेकिन सेम टू सेम ही डालना चाहिए क्योंकि जितने बच्चों के लिए आता है वो सबको बांटा ही जाता है। तो यहाँ पे उसका टोटल वो अपने आप कैलकुलेट कर लेगा। उसी प्रकार आपको सिक्स और एट का भी करना है, वो भी सेम है। इसमें भी आपको दाल सेलेक्ट करना है पहले कॉलम में, और दाल सेलेक्ट करने के बाद आपको जो संख्या है सिक्स सेवन एट की, वो सेम संख्या आपको यहाँ पे डालते जाना है। यहाँ पे आप डालने के लिए आपको ऑप्शन आ जाएगा इस तरह से, इसको आप डाल सकते हैं या आप इसको अपडेट भी कर सकते हैं, चेंज भी कर सकते हैं। तो ये सब आपको यहाँ तक भर लेना है। भरने के बाद आपको फिर से स्क्रॉल करते हुए ऊपर आ जाना है और ऊपर में आपको यहाँ पर राइट कॉर्नर में आपको दिखाई दे रहा है अपडेट, तो इस अपडेट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो देखिए जैसे ही आप अपडेट के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने में इस तरह से मैसेज आएगा कि डाटा सेव्ड सक्सेसफुली, और इस तरह का आप मैसेज आएगा। इसका मतलब आपका वो जो डाटा है उस दिन का डाटा आपका ये भरा जा चुका है। और भरा गया है या नहीं गया है तो आप फिर भी आप इसको देख सकते हैं। तो आपको ये इसको क्रॉस कर देना है और उसके बाद आपको मुख्य मुख्य पृष्ठ पे आपको क्लिक करना है। तो आपकी जो डेट है वो आपको दिखाई देगी कि उस दिन भरा गया है या नहीं गया है। अब जो कैलेंडर हमने इसके पहले देखा था जिसमें आज के डेट में आ, वो ऑरेंज कलर में था, अभी उसका देखते हैं कि अभी वो चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। तो हम अभी अपने मुख्य पृष्ठ पे आ गए हैं। देखिए अभी आज की बारह तारीख है। बारह तारीख पहले आपको यहाँ पे ऑरेंज में दिखाई दे रहा दे रहा था, अभी आपको यहाँ पे नीले में आपको दिखाई दे रहा है, ये ब्लू कलर हो गया है। तो इस तरह से आप अपने MDM का जो डेली अटेंडेंस का डाटा है वो आप अपने मोबाइल से ही बिना ऐप के इस तरह से आप भर सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको मेरे द्वारा बताया गया ये वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। तो और भी दोस्तों को शेयर करें, अपने और भी टीचर्स को शेयर करें जो ऐप के कारण परेशान हो गए हैं, जिनको ऐप से प्रॉब्लम हो रहा है MDM का डाटा भरने में। तो आप इस तरह से अपने मोबाइल से ही गूगल क्रोम से आप MDM डाटा भर सकते हैं। डेली डेली MDM डाटा आप इस तरह से भर सकते हैं और वो भी बिना किसी ऐप के। तो दोस्तों आप सभी का ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।